आज हम ब्लाउस के बारे में मैं आपको जान करें देने वाली हो कि जैसे यहाँ पे क्या हो जाता है कोई कोई कहते हैं जैसे नए सिलने वाले होते हैं वो कहते हैं कि यहाँ पे आपकी जो फिटिंग की साइड होती है वो थोड़ी कम जादा हो जाती है यहाँ स्लीज में आप यहां पर आपको क्या करना है जैसे यह जो फिटिंग हम करते हैं कम ज्यूदा क्यों हो जाता है क्योंकि आप का जो MUेशिट में कटिंग अच्छी वनेगी तो सिला भी आप की ठीक नहीं آए होगीं सिलाए इसलिये भी आपका यह कम ज्यूदा हो जाता है लेकिन ऐसा कुछ नहीं है जो मैं आपको cutting बता देती हूँ तो उसी cutting के हिसाफ से आप cutting करोगे तो आपको यह problem जो है वो clear हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे हमारा क्या है जैसे back side जो है एक inch जैसे लंबाई जितनी होगी उसमें हम एक inch प्लस करते हैं मैंने इससे पहले भी वीडियो stitching के वीडियो जो है वो अपलोड किये हैं त्वीटिंग कैसे करनी है यह भी मैंने आपको बताया है लेकिन यहाँ पे आपका फिर भी जैसे comments box में पूछ गया कि यहाँ पे हमारा कम जादा हो जाता है तो यह क्यों हो जाता है अब देखें यहाँ पे मैंने आपको कितने बार भी बोला है कि यहाँ पे हम 4 inch की cross patti निकालते हैं और यहाँ पे हम 3 inch की लेते हैं जैसे 4 इंच और 3 इंच की क्रॉसतिय आपको ज्Ayンチ करनी है या करतो निकलता है और यह भी आपका पर्फिंट ने पाता है लेकिन क्रॉसतिय क्रॉस पर्टी करें हैं is罪 में ज्यादा क्तिक करते हैं तो उसमें आपको बताया भी है कि यहां पे आप जब हम लिखा पट्टी जो है यहां 4 इंच और इस साइड में तीन इंच करते हैं तो फ्रेंट साइड में पर एक जोइंट कर लेते हैं और इस साइड में आस्तर वाली आस्तर के साथ और इस तरह से यह जेसे नॉर्मल करते हमारे जादा आती हैं यह उसके उपर क्रॉस पट्टी क्यूब कर आपको मार्किंग करनीएं जो हैं यहाँ पे आपको मार्किंग करनी हैं वह आंधर के सायड में और हो इसके तो यहां पर भी जब हम स्लूेत करते हैं तो यहां फे हमारी जो वाजू का शेफ है पहले तो वह अच्छे से जैसे मैंने आपको बताया है के slyué कटिंग कैसे करनी है वह अच्छे सी आपको देनी हैं उसके बाद जब हम स्लूज तैयार करते हैं तो यह front और back side जो है वो same है कि ने पहले आपको check करना है यह दोनों side तो आपकी same हो जाएगी क्योंकि cross party जो जादा लेते हैं पहले से हम लंबाई में 1 inch plus करते हैं और यह cross party जो है 4 inch और 3 inch के लेते हैं तो यहाँ पर आपको एक marking करनी हैं वैसे मैं आपको फिर से stitching का वीडियो भी मैं upload करूँगी तब आपको फिर से वापिस समझाओंगी यहाँ पर आपको क्या करना है इस side भी आपको check करनी है और इस side भी आपको check करनी है जब हम सिलाई दोनों साइड जैसे स्लीव जोइन करने के बाद भी दोनों साइड सेम है कि ने आपको चेक करनी है और यहाँ पे भी आपको स्लीव जोइन करने से पहले बैक साइड आपको फ्रंट साइड आपको चेक करनी है यह ठीक है कि ने तो दोनों साइड में जब ठीक ह यहां पर फिर आपको फिटिंग की सिलाई लगानी है तो मैंने फिटिंग की सिलाई कैसे लगानी है यह भी मैंने आपको बताया है तो इस तरह से आपको फिटिंग की सिलाई जैसे स्लियूज का हाफ लेना है चेस्ट का वनफॉर्ट लेना है और कमर का वनफॉर्ट लेना है इस तरह से आप फिटिंग के सिलाई कर सकते हैं तो इससे जब हम अच्छे से देखोगे तो आपका यह ब्लाउट जो है वह कम ज्यादा नहीं होगा तो इस तरह से मैंने आपको यह जैसे कमेंट्स बॉक्स में पूछा गया कि यहाँ पे आपका जो फ्रंट साइड है या बैक जानी है तो इस तरह से आपको रोगे तो आपका ब्लाउट जो है वह बैक सेड फ्रंट सेड कम जादा नहीं होगा तो यहाँ पर मैंने आपको यह वीडियो जो है ब्लाउट के उपर जैसे ब्लाउट फ्रंट और बैक सेड कम जादा हो जाती है तो इसके उपर मैंने आपक बताया है तो अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू फर ओचिंग देश लियो